आप सभी ने The Mountain Man, दश्रत माजी के बारे में तो सुनाई होगा लेकिन क्या आप The Forest Man of India के बारे में जानते हैं? ये है जाविद मॉलाई पाहेंग, जिने The Forest Man of India भी कहा जाता है उन्होंने कई दशकों के दोरान अकेले अपनी महनत और निष्ठा से मिट्टी और कीचड से बरी जमीन को एक घने जंगल में बदल दिया इस जंगल को मॉलाई वन कहा जाता है जो कि उन्ही के नाम पर है और ये जंगल आसाम की माजूली द्वी पर स्खित है ये जंगल बनाने का सिलसिला तब शुरू हुआ जब 1969 को आसाम में आई बाढ़ने मिट्टी और कीचड के जरिये बहुत सारे पेड़ पौदे नश्ट कर दिया जिसके चलते उनके इलाके के आसपास सैकडो साप उनकी आखों के सामने मरने लगे जिनसे वो बहुत डिस्टरब हो गए तब उन्होंने उस पूरे इलाके को वापस से हरा वरा बनाने का प्रण लिया और आज इतने सालों के बाद उनकी महनत और दृड़ता के कारण कई जानवरों और पक्षियों को एक नया घर मिला है उनकी इस अद्भुत कार के लिए उन्हें 2015 में पदमश्री से सम्मानित किया गया था तो आप सबसे रिक्वेस्ट है कि जितने होसा कि उतने पेड़ पौदे लगाएं और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें